ms word की इस वीडियो में आज हम जानेंगे पैराग्राफ के बारे में। पैराग्राफ में हमें indent और spacing का ऑप्शन मिलता है। इसके लिए सबसे पहले मैं रैंडम टेक्स्ट का फॉर्मूला लगा के रैंडम टेक्स्ट इंसर्ट कर लेता हूँ। अब सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पर indent. तो अगर आप अपने पैराग्राफ में indent देना चाहते हो तो indent दे सकते हो। तो देखिए हमारे पास लेफ्ट एंड राइट दो तर, दो तरीके के indent मिल रहे हैं। जैसे कि ये मेरा पहला पैराग्राफ है और मैं indent देना चाहता हूँ इसमें लेफ्ट से, तो ये क्या करेगा, लेफ्ट से यहाँ पर थोड़ी मार्जिन लेगा, यानी मूव होगा लेफ्ट से। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको इंक्रीज़ कर रहा हूँ पॉइंट, तो ये लेफ्ट से मूव हो रहा है। और अगर मैं इसको राइट से करना चाहता हूँ तो देखिए मैं राइट पे क्लिक करूँगा, यानी पॉइंट इंक्रीज़ करूँगा, तो ये राइट से देखिए इसको इंक्रीज़ करेगा। जैसे कि मैंने देखिए अगर मैं चाहता हूँ सिर्फ इस पैराग्राफ को राइट से इंक्रीज़ करना तो राइट से हो रहा है, इसको मैं चाहता हूँ लेफ्ट से इंक्रीज़ करना तो देखिए लेफ्ट से इसको indent दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप indent का यूज़ कर सकते हो। अब यहाँ पर देखिए spacing के ऑप्शन आ रहा है बिफोर एंड आफ्टर। बिफोर क्या करता है, आपके पैराग्राफ के पहले spacing देगा और आफ्टर क्या करेगा, आपके पैराग्राफ के बाद में। जैसे कि देखिए ये मेरा पैराग्राफ है, इसके आग इसके ऊपर यानी इससे पहले एक पैराग्राफ है और इसके बाद में एक पैराग्राफ है। तो मैंने अपना कर्सर यहाँ पर रखा इस वाले पैराग्राफ पर। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा जूम कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ पर बिफोर, बिफोर मतलब जो पहला पैराग्राफ है, यहाँ पर देखिए पॉइंट फाइव है। तो देखिए यहाँ पर जब मैं इसका spacing इंक्रीज़ कर रहा हूँ तो यानी इसके बाद देखिए इससे पहले वाला जो पैराग्राफ है उसके और इसके बीच में यहाँ पर स्पेस इंक्रीज़ हो रहा है देखिए। और अगर मैं कम करूँगा तो स्पेस कम होगा, ठीक है। अब देखिए आफ्टर, आफ्टर यानी इसके बाद में जो पैराग्राफ है, यानी इसके और इसके, इन दोनों पैराग्राफ के बीच में स्पेस आएगा। तो देखिए यहाँ पर मैं पॉइंट इंक्रीज़ कर रहा हूँ तो इसके और इसके पैराग्राफ के बीच में स्पेस आ रहा है। और अगर आप इसको कम करोगे, ठीक है, तो यहाँ पर स्पेस कम होगा। ऑटो पे कर दोगे तो यहाँ पर नॉर्मल स्पेस आ जाएगा। तो इस तरीके से आप indent और spacing दे सकते हो अपने पैराग्राफ के टॉप एंड बॉटम में, और indent दे सकते हो लेफ्ट एंड राइट साइड में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए bye bye, thank you and take care.